क्योंकि शीतला माता के इस मंदिर की और उनकी मानता पूरे पूरे देश में, देश विदेश में है। और जब हम इस धरती पे आए यहाँ पे तो कैसे नहीं आते, सबसे पहले आना ज़रूरी था। और पापा ने भी अपना प्रचार यहाँ से ही आशीर्वाद लिया माता का और फिर शुरू किया है।
अनूप जी, आपने किस कामना के साथ आज मंदिर से माँ का आशीर्वाद लिया है?
सी देखिए, जब भी आप भगवान से कुछ मांगते हैं, अपने लिए तो हमेशा मांगते ही हैं, अपनों के लिए हमेशा मांगते हैं, लेकिन आज यहाँ आकर सबसे पहले तो मेरी यही दरख्वास्त थी माता से, यही एक प्रार्थना की थी कि भाई एक raj babbar जी एक ऐसे व्यक्ति रहे हैं जिन जिन्होंने हमेशा ज़मीनी तौर पर काम किया है।
गुड़गांव लोकसभा के चुनाव प्रचार में अब फ़िल्मी सितारों ने भी शिरकत करनी शुरू कर दी है। हालांकि यहाँ दो प्रत्याशी ऐसे हैं जो खुद फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हैं और अपना भाग्य आजमा रहे हैं। वहीं अब उनके परिजन और उनके चाहने वालों ने भी आकर अब कमान संभाल ली है प्रचार की। आखिर कौन से हैं वो प्रत्याशी जिनके फिल्मी सितारे बच्चे आकर संभालेंगे चुनाव प्रचार की कमान, दिखाएंगे आपको इस खबर में। नमस्कार, मैं हूं मन्नू मेहता और आप देख रहे हैं गुरुग्राम न्यूज़। गुड़गांव लोकसभा के चुनाव की तारीख जैसे जैसे नज़दीक आ रही है, वैसे वैसे प्रत्याशियों के साथ साथ उनके बच्चे भी अब प्रचार में आ चुके हैं। खास बात यह है कि इंडी गठबंधन से जो प्रत्याशी हैं, congress प्रत्याशी raj babbar, उनकी बेटी जूही बब्बर और उनके दामाद अनूप सोनी, दोनों ने अब मिलकर चुनाव प्रचार की कमान संभाल ली है। मौका था गुरुग्राम से चुनाव प्रचार का, तो सबसे पहले raj babbar की बेटी और दामाद ने गुरुग्राम के शीतला माता मंदिर में आकर मां शीतला का आशीर्वाद लिया। यहां आकर उन्होंने न केवल अपने पिता के जीत की कामना की, बल्कि मंत्रोच्चारण के साथ आज अपने चुनाव प्रचार के आगाज भी शुरू कर दिया। जूही बब्बर जो कि फिल्म लाइन से जुड़ी हैं, जिन्होंने पंजाबी फिल्में, मलयाली फिल्में और इसके अलावा कई सीरियल में भी काम किया है, तो वहीं उनके पति अनूप सोनी मशहूर सीरियल क्राइम पेट्रोल में अक्सर जाने माने चेहरे रहे हैं। इन दोनों ने गुरुग्राम शीतला माता मंदिर में आकर माता से आशीर्वाद लेने के बाद अब जब मीडिया से रूबरू हुए तो इन्होंने सबसे पहले अपने पिता की जीत के लिए सबसे अपील भी की और ये बताया कि उनके पिता कोई बाहरी प्रत्याशी नहीं है, बल्कि उनका परिवार यहाँ पर आकर काफ़ी पहले जब वो अम्बाला उस समय होता था, हरियाणा पंजाब का पार्ट होता था पार्टीशन के बाद, उसी समय से ये परिवार यहाँ पर आ चुका है। और आने के बाद इन्होंने, इनके पिता ने ना केवल पांच बार लोकसभा से जीत पाई है, एक बार राज्यसभा से भी गए हैं और हमेशा जिस भी क्षेत्र में रहे हैं वहाँ पर जाकर इन्होंने जनता की सेवा को ही हमेशा प्रथम अपना कार्य बनाया है। और अब गुड़गांव लोकसभा से भी वो जीत का परचम लहराकर गुड़गांव की जनता का हमेशा सहयोग करेंगे।
इंडी गठबंधन के प्रत्याशी raj babbar ने जब अपने प्रचार से पहले शुरुआत की थी तो इसी शीतला माता मंदिर से की थी और अब उनकी बेटी और उनके दामाद अनूप सोनी भी इसी शीतला माता मंदिर में मां शीतला का आशीर्वाद लेकर चुनाव प्रचार की शुरुआत के लिए जा रहे हैं। आइए उनसे बात करते हैं। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है दोनों का gurugram news पर। पापा के प्रचार के लिए निकली हैं परियां, क्या सपना लेकर निकली हैं?
सपना तो बाद में, पहले आशीर्वाद माता का लेना बहुत बहुत ज़रूरी था, क्योंकि शीतला माता के इस मंदिर की और उनकी मानता पूरे पूरे देश में, देश विदेश में है। और जब हम इस धरती पे आए यहाँ पे तो कैसे नहीं आते, सबसे पहले आना ज़रूरी था। और पापा ने भी अपना प्रचार यहाँ से ही आशीर्वाद लिया माता का और फिर शुरू किया है।
अनूप जी, आपने किस कामना के साथ आज मंदिर से माँ का आशीर्वाद लिया है?
सी देखिए, जब भी आप भगवान से कुछ मांगते हैं, अपने लिए तो हमेशा मांगते ही हैं, अपनों के लिए हमेशा मांगते हैं, लेकिन आज यहाँ आकर सबसे पहले तो मेरी यही दरख्वास्त थी माता से, यही एक प्रार्थना की थी कि भाई एक raj babbar जी एक ऐसे व्यक्ति रहे हैं जिन, जिन्होंने हमेशा ज़मीनी तौर पर काम किया है। लोग उन्हें कहते हैं कि वो एक्टर हैं, लेकिन जो पिछले 25-30 सालों से उनका राजनीतिक जीवन रहा है, और मुझे लगता है कि ये इतनी खुशी की बात है कि उन्हें गुरुग्राम से मौका मिला है चुनाव लड़ने का। और जो पिछले 10-15 दिनों से मैं देख रहा हूँ जिस तरह का प्यार उन्हें लोगों से मिल रहा है, वो ऐसा है कि मतलब ऐसा लग रहा है कि जैसे ज़रूरत थी कि ऐसे ऐसे इंसान की जो भैया आके हमसे मिले तो सही, बात तो करे, घर से निकले तो सही, कार से बाहर उतरे तो सही। तो माता से यही एक प्रार्थना की है कि एक ऐसे व्यक्ति को जो ईमानदार है, मेहनती है, उन्हें गुरुग्राम की इस धरती से एक बार मौका दें। और ये ज़रूर तय बात है कि हाँ, भगवान तो जैसे कहते हैं ना सब जानता है, तो उन्हें पता है कि अगर वो आदमी जीतेगा तो वो सही व्यक्ति होगा इस धरती के लिए, इस जगह के लिए। और मुझे लगता है कि इस माता के मंदिर को भी एक भव्य निर्माण की ज़रूरत है जो पिछले कई सालों से जो है वो पेंडिंग चल रहा है। उनको भी अपने घर के लिए
आपने क्राइम पेट्रोल, आपने क्राइम पेट्रोल में तो लोगों में जन चेतना लाई है, उनको अवेयर किया है। गुड़गांव लोकसभा में क्या अवेयर करने आए हैं?
मैं यही कहने आया हूँ कि भैया 25 मई को जब आप अपना वोट देने जाएंगे ना, तो आप सावधान रहें, सतर्क रहें और सिर्फ और सिर्फ raj babbar जी को भारी मात्रा में वोट देकर जिताएं, एक मौका दें उन्हें गुरुग्राम से जीतने का और फिर उनका काम देखें।
जूही, क्या मानते हैं जो लोग आज आपके प्यार में खिंचे चले आ रहे हैं रैलियों में, क्या वो वोट में तब्दील होंगे?
आपको पता है कल मदर्स डे है, 12 मई कल मदर्स डे है, और मैं यहाँ सबसे बड़ी मदर के दरबार में खड़ी हूँ। इससे बड़ी माता और इससे बड़ी मदर कहीं नहीं है। तो अगर माता का आशीर्वाद रहा तो सब अच्छा होगा।
चलिए, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। तो एक माँ के आशीर्वाद के साथ आज शुरुआत की है जूही बब्बर और अनूप सोनी ने, और raj babbar के लिए जीत की दुआ की कामना भी की है। मेरे सहयोगी मोनू के साथ मैं मन्नू मेहता, gurugram news।